ये कहना चाहता हूँ कि दूसरी राम लीला इसलाम खान से ले लूँगा और भविश्च के लिए उनको सबक सिखा दूँगा कि भविश्च में किसी भी खान को राम लीला करने की अनुमती नहीं परदान करेंगे। बिल्कुल गलत है जो इस बात को तैई ना कर सके कि किसका स्थान कहा होना चाहिए। हमारे धर्म की रक्षा करने वाले अगर खुदी रक्षक भख्षक बन जाएंगे तो रक्षा कैसे हो। तो यह जिन ने दिया है मैं उनका पुर्जोल विरौत करता हूँ जिस तरह हनुमान जिने लंका में आग लगाई थी उसी तरह मैं इन विधर्मियों को आग में घुलने का काम करूँ क्योंकि दिल्ली विकास प्राधी करन की जमीनों पर होने वाली राम लिलाओं में दिल्ली धार्मिक महसंग के द्वारा इस्लाम खान नामक व्यक्ति को दो जगए लीला की अनुमती देने के मामले में अब हिंदू संगठोनों ने कडा रुख अक्तियार कर लिया है इसी संगठा में आज दिल्ली के द्वार का इलाके में विबिन ने हिंदू संगठनों और धर्माचारों की एक बड़ी बैठक होई जिसके माध्यम से दिल्ली धार्मिक महसंग के इस फैसले की न सिर्फ कड़ी निंदा की गई बलकि दिल्ली धार्मिक महसंग को कड़ी चे दिल्ली धार्मिक महासंग के द्वारा दलित समितियों के अधिकारों को छीन कर इस वर्ष होने वाली रामलीला इसलाम खान के हवाली कर दी गई है। द्वारी का सेक्टर एक डीडिये ग्राउंड में जो धार्मिक समिति रामलीला करती थी उसको डीडिये ग्राउंड बुक करने के बाद भी धार्मिक समिति महासंग जो दिल्ली में बनी है। उन्होंने मुहमत इसलाम खान को रामलीला करने के लिए ग्राउंड बुक कराया और उनको अन्वति दिया। उसकी जानकारी मुझे मिली कुछ सदस से वहां के। मैं एक्टिव हुआ और करीब-करीब 90% उसे सफलता प्राप्त हो गई है। धार्मिक समिति महासंग से ही मैंने बात किया। संग के लोगों से मैंने बात किया। और अंत में उन लोगों ने एक्सेप्ट किया और आज बुलाया है इसलाम खान को उनसे लेटर लेंगे कि हम से कोई मतलब नहीं करेंगे और वहां की लोग करें। कि दूसरी राम लीला इसलाम खान से ले लूँगा और भविष्ट के लिए उनको सबक सिखा दूँगा कि भविष्ट में किसी भी खान को राम लीला करने की अनुमती नहीं परदान करेंगे। हम तो यह दृट संकल ले कर वाटे हैं कि राम लीला तो आपस लेंगे ही लेंगे उनसे। इनसे हम यह वादा ले लेंगे कि अब भविष्ट में किसी खान को राम लीला करने की अनुमती परदान करेंगे। उस नहीं करा भावनाएं नहीं हैं उनके परती तो वो उसमें किरदार में कैसे वो भावनाएं देंगे। हमारे बच्चे वहां से भगवान का कई कोई हाथ से पात तो नहीं लेके जाएंगे। कोई मजाग तो नहीं समझके जाएंगे वो भगवान राम को और रावन को हलके में तो नहीं लेके जाएंगे। क्योंकि दिखाने वाला कौन है ये बहुत बड़ी बात है। और जब कोई गलती नहीं है तो मुझे लगता है कि ऐसे संगठन का होना ही बिलकुल गलत है जो इस बात को तैई ना कर सके कि कि किसका स्थान कहा होना चाहिए। हमारे धर्म की रक्षा करने वाले अगर खुदी रक्षक भक्षक बन जाएंगे तो रक्षा कैसे होगी। तो हमारे को बहुत इसकी साफधानी की आवशकता है कि हम अपने धर्म की यक्षा के लिए किन हातों में वो बागदोड सौप रही है। इसका चयन भी हमें सही से करना चाहिए। सिर्फ मजाक और मजाक और हमारे समाज को यह सिर्फ मजाकी देंगे तो इसको बंद किया जाए। सब का एकी संकल्प है सनातन विरोधी कोई भी हो। हम सब यहां पर सनातन के रूप में बैठे थे कोई अलग अलग जाती अलग अलग प्रांत यह विशही नहीं था यहां पर। हम सब को सनातन के प्रति कृत संकल्प होना होगा। सनातन विरोधी कोई भी हो। उसके प्रति हम लोग को अपना जो उद्गार है वो प्रकट करना ही पड़ेगा। हम लोग किसी भी सनातन विरोधी के मनसूबे को दिल्ली के अंदर क्या पूरे भारत में कहीं भी उसके मनसूबे को पूरा नहीं उने देंगे ये संकल्प लिया गया है और उसी करम में ये तै किया गया कि दिल्ली धार्मिक महासंग के निताओं से मुलाकात की जाएगी उनको संटों की उनके जो धर्म के जो हमारे रक्षक है उन सभी की बातों से अफगत कराये जाएगा और बताये जाएगा कि आप से कहां कहां भूल हुई देखे भूल हो सकती आदमी से गलती हो सकती है उसको सुधार ले सनातर में तो जिसने भी गलती नाम लिखा गया है यही दिल्ली अधर्मिक महासंग लोग कहने लग जाएंगे। नाम लिखा गया है यही दिल्ली अधर्मिक महासंग का यह फैसला ना सिर्फ गलत बल्कि बेहत बचकाना दिखाई देता है। आवशक्ता इस बात की है कि दिल्ली धार्मिक महसंग और दिल्ली विकास प्राधी करन दोनों ही मिलकर इस फैसले को सुधारें और सनातन मताब लंबियों की धार्मिक भावनाओं का दोहन करने से बचें Breaking News दिल्ली अश्यार के लिए बीरो बूट